तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं तत्वमीमांसा की। ठीक है, तत्व क्या है? वो एक ऐसी मूलभूत वस्तु, ठीक है, जिससे कि अन्य नई चीज़ों का सृजन हो सके, निर्माण हो सके, तो उसे तत्व कह सकते हैं। अब इस पूरे तत्व मीमांसा के कॉन्सेप्ट को समझने के लिए अब ये संसार है वो किस चीज़ से बना है, ठीक है, इसका मूलभूत तत्व क्या है, उसी के विषय में अन्य विभिन्न संप्रदायों ने जो बातें कही गई हैं उसी को कहते हैं तत्व मीमांसा। यहाँ पर हम ये समझेंगे कि तत्व मीमांसा असल में क्या है, दर्शन के कॉन्सेप्ट में तत्व मीमांसा शब्द का क्या अर्थ है और दर्शन किस तरह इसको ग्रहण करता है और इस ग्रहण करता है और इसके ऊपर चर्चा करता है। ठीक है, तो तत्वमीमांसा में मुख्य रूप से तीन प्रश्न निकल कर आते हैं। इन तीन प्रश्नों का समाधान अगर आपने पा लिया तो तत्वमीमांसा का मोटा मोटा ज्ञान आपको हो जाएगा। पहला तो यह कि तत्व क्या है, दूसरा तत्व का स्वरूप क्या है, और फिर तत्व के भेद क्या हो सकते हैं, अलग अलग संप्रदायों ने कितने प्रकार के तत्व माने हैं, क्या उनके विषय में उन्होंने विचार किया है। ठीक है, तो इन्हीं प्रश्नों के संदर्भ में इसको हम इस तरह से समझ सकते हैं, जैसे कि तत्व के रूप में मुख्य रूप से देख सकते हैं कि एक जगत, सबसे पहली जो सृष्टि है, ये पूरा संसार ब्रह्मांड जो है, इसकी रचना जिस चीज़ से हुई होगी, एक तत्व तो वही है। ठीक है, दूसरा आत्मा को भी तत्व माना गया है और ईश्वर को भी तत्व के रूप में स्वीकार किया गया है। तो अब इन चीज़ों के विषय में आपने समझ लिया तो तत्व मीमांसा का एक विषय प्रवेश आपका हो जाएगा। तत्व मीमांसा को आप समझ जाएंगे कॉन्सेप्ट इसका क्या है असल में। अब जगत के विषय में अगर बात करें तो तीन इसमें से भी प्रश्न निकल कर आते हैं मुख्य रूप से कि जगत का निर्माण हुआ है, ये जो संसार, ये पूरी सृष्टि जो हमें दिख रही है, क्या इसका निर्माण हुआ है, ये इसे बनाया गया है, या फिर इसका विकास हुआ है। अगर आप मानते हैं कि इसका निर्माण हुआ है, ठीक है, हम जगत के ऊपर बात कर रहे हैं, अगर आप मानते हैं कि इसका निर्माण हुआ है तो इसी वाद को जाना जाता है सृष्टिवाद के नाम से, कि इस जगत को बनाया गया है। ठीक है, और अगर आप कहते हैं कि नहीं, इस सृष्टि को बनाया नहीं गया है, ये अपने आप ये विकास इसका हुआ है, ठीक है, स्वयं निर्मित है ये, तो इसे कहते हैं विकासवाद के नाम से इसको जाना जाता है। ठीक है, अब ये जो निर्माण है, सृष्टिवाद जो है, जगत का निर्माण हुआ है, अब सृष्टि इसकी जो हुई है वो, ठीक है, तो इसमें भी दो संभावनाएं हो सकती हैं कि क्या इस जगत का निर्माण अपने आप हुआ है या फिर इसे किसी ने बनाया है, जैसे कि ईश्वर ने। ठीक है, अगर ये अपने आप इसका निर्माण हुआ है तो किन चीज़ों से ये बना है, किससे बना है, पहला प्रश्न ये आता है। तो इसका उत्तर में कह सकते हैं कि जड़ परमाणुओं से बन सकता है। परमाणु जो स्थित थे, जड़, जड़ का मतलब उनमें भी चैतन्य नहीं है, जड़ परमाणुओं से ये बना हुआ है। अब जड़ परमाणुओं में से भी विज्ञान कहता है कि हाइड्रोजन और हीलियम का मिश्रण से इस सृष्टि की उत्पत्ति हुई है। ठीक है, और चार्वाक को जैसे हम मानकर चलें, ये वैशेषिक दर्शन को मानकर चलें तो वो अणु को मानते हैं, ठीक है। चार्वाक कहता है कि पृथ्वी, जल, तेज और वायु जो है इन चारों चीज़ों के मिश्रण से अपने आप ही इस संसार में जो है चीज़ें उत्पन्न होने लग गई और उनमें जो है इन सब चीज़ों का मिश्रण है। और जैसे पान में जो है अलग अलग सुपारी, कत्था ये सब मिलाया जाता है, पान और और चीज़ें, चूना, तो ये मिलाकर जिस तरह से उसमें एक उसमें एक नए रक्त लाल रंग का जो है निर्माण कर देते हैं। असल में इनमें से कोई भी लाल रंग वाला नहीं है, लेकिन इन सब का मिला जुला रूप जिस तरह से लाल रंग के रूप में निकल कर आता है, अगर आप उसको बाहर फेंकेंगे मुंह से तो लाल रंग का निकल कर आएगा जो पदार्थ है। तो उसी प्रकार ये संसार में भी जब पृथ्वी जल जब मतलब पृथ्वी जल और तेज वायु मिलते हैं, इनके परमाणु मिलते हैं, तो फिर इस संसार की सृष्टि अपने आप हो जाती है और उसमें अपने आप चेतनता आ जाती है, ऐसा चार्वाक मानता है, ठीक है। तो अगर आप इस जगत का निर्माण मानते हैं तो उसको सृष्टिवाद के नाम से जाना जाता है। सृष्टि या तो अपने आप हुई होगी या ईश्वर ने की होगी। अगर अपने आप की है तो किससे की है, ठीक है, किससे हुई है इस सृष्टि की उत्पत्ति? तो इसके उत्तर में कहा गया कि जड़ परमाणुओं से। जड़ परमाणुओं में परमाणुओं में विज्ञान कहता है कि हाइड्रोजन और हीलियम का मिश्रण से जो इस तरह से जो इसको बिग बैंग थ्योरी एक तरह से कहा जाता है, या और चार्वाक आदि जो मानते हैं कि पृथ्वी, जल, तेज वायु इन पदार्थों से मिलकर बनी है। और अगर ईश्वर ने इसका निर्माण किया है तो इसकी भी दो संभावनाएं हो सकती हैं कि ईश्वर के अंदर से इसकी सृष्टि हो सकती है, इस संसार की सृष्टि क्या ईश्वर के अंदर से हुई? जैसे कि मकड़ी है, मकड़ी के अंदर से जाला जो है, मकड़ी जो है अपने जाले का दोनों प्रकार का कारण है, ठीक है, उसका निमित्त कारण भी है और उसका उपादान कारण भी है, ठीक है। मकड़ी जो है अपने ही लार से जाले का निर्माण करती है। उसी प्रकार क्या ईश्वर ने अपने ही किसी तत्व से, किसी अंश से इस जगत का निर्माण किया या फिर बाहर से सामग्री लेकर किया? बाहर से सामग्री ली तो सामग्री क्या ली? तो उन्होंने फिर इसका उत्तर यह है कि उन्होंने भी परमाणु ही लिए होंगे। और न्याय आदि जिस तरह से ये सब मानते हैं, ठीक है, न्याय आदि कहते हैं कि जैसे घड़ा है, घड़ा हमें दिख रहा है तो घड़ा कार्य है, इसका कोई ना कोई कारण अवश्य होगा, तो मिट्टी इसका कारण है, कुम्हार इसका कारण है। उसी प्रकार की जो पर्वत, पठार, नदी जो हमें दिख रही है, सा, सागर, ये भीतर किसने बनाया होगा, वो बनाने वाला कौन है? वो बनाने वाला ईश्वर है, ठीक है। इस तरह से न्याय ईश्वर की सिद्धि करता है तर्क के माध्यम से, ठीक है। तो ये जो है जगत के निर्माण और विकास संबंधी बातें हुई। इसके बाद अगला प्रश्न, अब जो दूसरा है विकास, जगत का विकास हुआ, तो विकास के संदर्भ में भी विकासवाद चलता है और उसमें कहा जाता है कि प्रकृति से जगत का जो है निर्माण हुआ, और सांख्य दर्शन जो है इसका जो है प्रचार करता है कि प्रकृति और पुरुष के संयोग से जो है ईश्वर, प्रकृति और पुरुष के संयोग से इस सृष्टि में जो है अनेक प्रकार की चीज़ें उत्पन्न हुई, ठीक है। पुरुष की छाया जब उस पर पड़ी पड़ी उसमें तो सत्व और रजस और तमस जो तीन गुण थे उनमें उद्रेक होने लगा और उससे फिर सृष्टि की उत्पत्ति होने लगी। ये सब सांख्यिकी का कॉन्सेप्ट है। ईश्वर को मानकर योग दर्शन जो है इसमें एक और चीज़ जोड़ देता है कि इनको मिलाने वाला जो था असल में वो ईश्वर था, ठीक है। तो इस तरह से जो है सांख्य दर्शन में इस संसार के विकास संबंधी बात कही गई है। तो विकासवाद के नाम से सांख्य का कॉन्सेप्ट जो है वो जाना जाता है। अब जगत में व्यवस्था कैसे बनी? जगत की उत्पत्ति तो हो गई, ठीक है, अब जगत में व्यवस्था कैसे बनी? अब इसमें आप अलग अलग पढ़ सकते हैं, जो नॉर्मल बातें हैं जो सभी चैनल्स पे सभी किताबों में आपको मिलेंगी वो अब मिलेंगी ही। जैसे चार्वाक चार पदार्थ मानता है, ठीक है, न्याय जो है वो सोलह पदार्थ मानता है, वैशेषिक सात पदार्थ मानता है, सांख्य पच्चीस पदार्थ मानता है। तो ये सब बातें आप जान सकते हैं स्वयं ही, ये बातें आपको हर जगह मिलेंगी। लेकिन इनका बेसिक कॉन्सेप्ट क्या है वो बताना मेरा ध्येय है मुख्य रूप से, वो भी आपको बताऊंगा, अच्छे से डायग्राम बना के वो भी सब आपको बताऊंगा, क्योंकि एग्जाम्स में वही आता है। लेकिन उससे पहुंचने से पहले उसका जो मूल कॉन्सेप्ट है, क्या हम रट्टू तोते की तरह उसको रट डालें कि सांख्य पच्चीस पदार्थ मानता है, तत्व मानता है, या फिर योग छब्बीस मानता है, न्याय इतने मानता है, क्या ये सब रटना ही दर्शन पढ़ने का मुख्य उद्देश्य है, या फिर हम उसके तत्व को भी वास्तव में जानना चाहते हैं? ठीक है, तो दोनों बातों में फ़र्क है। उस फ़र्क से, उस फ़र्क को दूर करने के लिए ही, उस संशयों का निवारण करने के लिए ही यहाँ पर उद्देश्य है हमारा इन वीडियोस को बनाना। आगे चलते हैं, जगत में व्यवस्था किस तरह से होती है। तो जगत में व्यवस्था या तो अपने आप हो सकती है, इसके भी तीन कॉन्सेप्ट चलते हैं। अपने आप अगर होती है, जैसे चार्वाक मानता है, ठीक है, और या फिर कर्म सिद्धांत के द्वारा होती है कि हम कर्म करते हैं और फिर उनका फल भोगने के लिए हमें वापस उत्पन्न होना पड़ता है, पुनर्जन्म होता है हमारा। तो ये एक जगत की व्यवस्था चली आ रही है पहले से, चक्र की तरह चला आ रहा है, ठीक है, सब कुछ जैसे कि चक्रार पंक्ति देव गच्छति भाग्य पंक्ति कहा गया है, उसी प्रकार चक्र जो एक <clears throat> रथ का जो पहिया होता है वो घूमता रहता है, तो उसी प्रकार ये संसार भी जो है चल ही रहा है, ठीक है, कर्मवाद के सिद्धांत पे। उप, तीसरा है कि जगत में व्यवस्था ईश्वर करता है, जैसे कि न्याय, वैशेषिक, योग दर्शन या रामानुज जो है विशिष्टाद्वैत के वो मानते हैं ऐसा, ठीक है। तो ये एक जगत में व्यवस्थावाद हो सकता है। और तीसरा प्रश्न जो मुख्य प्रश्न है कि जगत जो है उत्पत्ति तो हो गई, इसमें व्यवस्था भी चल रही है, सब कुछ धीरे सब कुछ चल रहा है, काम सही से हो रहा है, मैनेजमेंट अच्छा हो रहा है इसका, तो अब बताइए कि जगत नित्य है या अनित्य है, क्या ये हमेशा रहेगा या एक दिन समाप्त हो जाएगा, ठीक है। तो ये जैसे कि बिग बैंग थ्योरी है वो एक और कॉन्सेप्ट देती है कि एक लास्ट लास्ट में डार्क आवर आएगा जिसमें कि सब वो गुरुत्वाकर्षण हुआ उसमें सब अपने अंदर समा लेगा, ठीक है, पूरा ब्रह्मांड को अपने अंदर वो खींच लेगा। तो इस तरह से यहाँ पर भी प्रलय जो है उसको उसको कहा गया प्रलय के नाम से, या अगर आप कोई और दर्शन पढ़ें, अन्य धर्म की बात करें तो कयामत कहा गया है जैसे इस्लाम में। तो वो सब चीज़ें अगर उत्पत्ति है तो उसका विनाश भी है, तो वो सब चीज़ें क्या हैं, ठीक है, ये जगत नित्य है या अनित्य है, तो उस के विषय में भी जो है ये तत्व मीमांसा में ही ये सब कुछ आ जाती हैं ये चीज़ें। अब तत्व मीमांसा का अगला टॉपिक है आत्मा। तो आत्मा के विषय में विचार करते हैं कि आत्मा क्या है असल में और तत्व मीमांसा से इसका क्या संदर्भ है, क्या संबंध है।
और आत्मा के संबंध में जानते हुए ही हम ये भी जानेंगे कि जो लोग कहते हैं कि हमने भूत देखा है, ठीक है, आत्मा हमें परेशान किया है, आत्मा ने हमें, तो इससे भी पर्दा जो उठाएंगे आज, ठीक है। जो जो भूत सिर्फ गाँवों में होते हैं, शहरों में, जबकि आप एक सोच के देखिए, आत्मा कहते हैं कि आत्मा ने परेशान किया, भूत आ गए। अब देखिए, जहाँ असल में भूत का कॉन्सेप्ट है गाँवों में, वहाँ उतना युद्ध तो हुआ नहीं है। दिल्ली जैसी जगह में हम रहते हैं, सबसे ज़्यादा युद्ध अगर कहीं हुए तो दिल्ली में हुए, ठीक है। सबसे ज़्यादा अगर व्यूह रचनाएं हुई, अलग अलग प्रकार के युद्ध करने के तरीके अगर सोचे गए, कॉन्सेप्ट रचे गए, योजनाएं बनाई गई, वो सब दिल्ली के आसपास ही बनाई गई। जैसे मेरठ के इधर दिल्ली के बाहर का बॉर्डर के एरिया जो सारा है, यहाँ आपको कभी भूत नहीं दिखेगा, ठीक है। कुरुक्षेत्र यहाँ पर कुछ दूर कुरुक्षेत्र है, वहाँ इतना बड़ा जो है युद्ध हुआ महाभारत का, कोई भूत नहीं आज तक कोई इधर उधर। लेकिन गाँवों में कहीं आपको भूत दिख जाएगा वहाँ की मान्यताओं के अनुसार, वो अब दौड़ा भी देगा, वो शरीर पे भी चिपट जाएगा। तो ये कॉन्सेप्ट थोड़ा भूत का समझ नहीं आता। और फिर आप जब गीता पढ़ते हैं तो आपके कई सारे सवालों का हल उसमें मिल जाता है आपको, ठीक है, कि नैनम छिंदन्ति शास्त्राणि नैनम दहति पावका, ये सब बातें भी कही गई हैं। और अलग अलग संप्रदायों के अलग अलग मतें, हो सकता है किसी को दौड़ाया भी गया हो, असल में ये सब मन का भ्रम है और कुछ नहीं है। मुझे भी, मेरा भी सामना हुआ नहीं आज तक। हाँ, एक दो बार जैसे कई कहते हैं कि वहाँ पर था और गलती से एक बार हम वहाँ पर ऐसी जगह पर थे। इस संबंध में एक छोटी सी बात याद आती है। असल में ये सब साइकोलॉजी चलती है, ठीक है, सब आपके मन के ऊपर बात है। चार दोस्त थे, चार दोस्तों में शर्त लगी कि एक कब्रिस्तान था, जो कब्रिस्तान में जा कर के एक ताबूत पर कील घेंट कर आएगा, ठीक है, हम मान जाएंगे कि उसमें जिगरा है, असल में वो उसमें दम है, ये हम मान जाएंगे। तो चार दोस्तों में शर्त लगी। पुराने ज़माने की बात है, उस समय पर भारत जून, मई जून का महीना रहा होगा, तो गर्मी भी रही होगी, धोती पहनते थे उस समय पर लोग। तो एक दोस्तों ने कहा, किसी में हिम्मत नहीं हुई, रात के बारह बजे जाना था, वो भी अमावस की रात को। तो एक दोस्त ने कहा मैं जाऊंगा, ठीक है, और तुम्हें फिर मानना पड़ेगा कि हाँ मुझ में दम है, मैं मर्द हूँ असल में। अब अंदर से वो भी बहुत डर रहा था, वो गया वहाँ पर और उसको डर भी लग रहा था कहीं ये कब्रिस्तान है, कब्रिस्तान के बीच में एक कब्र है, उस पर मुझे कील ठोक कर आनी है, तो कहीं कोई भूत आके मुझे ना पकड़ ले, ये भी डर, क्योंकि कहानी ऐसी बता दी गई थी पहले ही उसको कि आज भूत खा ही जाएगा यहाँ पर आके। अब वो इधर उधर देख भी रहा है, ठीक है, कि कोई भूत तो नहीं आ रहा, कोई मुझे खा ना जाए, और कील भी ठोंक रहा है उस पर, और हवा चल रही है रात के बारह बजे एक बजे, हवा तो चलेगी, श्मशान घाट में मैदानी इलाका जैसा होता है। तो हवा के साथ साथ धोती उड़ी और धोती उसमें आ गई कब्र पे, और साथ में वो ताबूत पे, और वो कील भी घेंट रहा है, तो धोती ही घेंट दी कील के साथ साथ, इधर उधर देख भी रहा है। अब जब कील कील घेंट दी पूरी तो उसकी ओर नहीं देखा और उठ के सीधे भागने लगा घर की ओर। तो अब धोती तो कब्र में जो है पहले ही उसमें कील डाल चुकी थी, पहले ही कील से उसको भी वहाँ पर घेंट दिया था। अब जब वो भागने लगा तो धोती अटक गई उसमें कील पे, तो उसे लगा कि मुझे जो है भूत ने पकड़ लिया, जिसकी कब्र को मैं, जिसकी कब्र पे मैं जो है कील मार रहा था, उसने मुझे पकड़ लिया और अभी मुझे खाएगा, और इसी डर से उसे हार्ट अटैक आ गया और वो वहीं पर मर गया। सुबह आके देखा तो धोती फंसी हुई थी। तो ये अलग अलग तरीके की कहानियाँ बताई जाती हैं। कुछ लोग ऐसा दावा करेंगे कि बिल्कुल भूत ने पकड़ लिया था, बस बाल बाल ही बचे हैं, कल रात मुझे दौड़ा दिया था, मेरे उस घर घर की जो लाइट है वो अपने आप जल रही थी। ठीक है तो कई सारे कॉन्सेप्ट हैं। इससे आज हम जानेंगे कि किस तरह से आत्मा के विषय में तत्व मीमांसा में कहा गया है। थोड़ा सा इसको जानने का प्रयास करेंगे। असल में आत्मा है क्या? आत्मा का स्वरूप माना गया है। आपको नुकसान वही पहुंचा सकता है जिसका एक शरीर है, ठीक है? और दूसरा आपको अगर कोई नुकसान पहुंचा सकता है वो है आपका डर, ठीक है? आत्मा का शरीर नहीं होता है, सबसे बड़ी बात। आत्मा का स्वरूप क्या है? कुछ कहते हैं कि ये चेतन जो हमें दिख रहा है, जो हमें दिखाई दे रहा है, चैतन्य, मैं बोल रहा हूँ, ये मेरे अंदर का चैतन्य है असल में, उसी के कारण ये लाइट जल रही है, इसके अंदर का चैतन्य क्या है? करंट है। तो ये चैतन्य ही आत्मा है। स्वरूप के विषय में कुछ कहते हैं कि ये आत्मा जो है अणु परिमाण वाली है, ठीक है, अणु परिमाण वाली है। अणु परिमाण का मतलब परमाणु छोटा से छोटा जिसके टुकड़े नहीं किए जा सकते उसे अणु कहते हैं। तो उतना परिमाण है आत्मा का, और इतने ही जगह पर इतनी ही आत्मा है और वो सबके हृदय में है, ठीक है। तो इसी से, और वही जो है इतना सा अणु परिमाण वाली आत्मा जो है वो सब संसार की सृष्टि को चलाए हुए है। दूसरा कहते हैं कि महत परिमाण वाली है। अच्छा, अगर अणु परिमाण वाली होगी तो हाथी के शरीर को कैसे चलाएगी वो? हाथी के लिए फिर वैसे अगर आत्मा सिर्फ हृदय में है तो ये हाथ कैसे उठ रहा है? इसका मतलब यहाँ पर आत्मा है या नहीं है? तो इसलिए आत्मा सिर्फ वहाँ पर नहीं है, दिल में नहीं है, हृदय में नहीं है, बल्कि आत्मा पूरे शरीर में है। अब उनको फिर ये सवाल पूछा जाता है कि जब हाथ कट जाएगा तो क्या आत्मा भी कट गई? तो वहाँ पर फिर वो थोड़ा सा चुप हो जाते हैं, ठीक है। तो आत्मा महत परिमाण वाली है। दूसरा एक कॉन्सेप्ट चलता है कि नहीं, जैन दर्शन जैसे मानता है कि आत्मा जो है वो देहात्म परिमाण वाली है, कि जैसा देह होगी वैसी आत्मा अपना परिमाण बना लेती है। जैसे कि आप एक छोटे से कमरे में गए, किचन में गए आप, आपने वहाँ बल्ब जलाया, लाइट जलाई, तो लाइट की रोशनी जो है, प्रकाश जो है वो उस कमरे के आयतन के हिसाब से उतना ही फैला, ठीक है। और जब आप एक हॉल में गए, बड़े से हॉल में गए, वहाँ आपने वही बल्ब जलाया तो उस बल्ब का जो प्रकाश है, उस लाइट का जो जो तरंगें हैं, विद्युत जो है वो जितना उसका प्रकाश है वो उस कमरे के आयतन के बराबर, उस हॉल के आयतन के बराबर फैल गई। उसी प्रकार आत्मा है कि अगर चींटी के शरीर में वो प्रवेश करेगी तो चींटी के शरीर के बराबर हो जाएगी, और अगर हाथी के शरीर में प्रवेश करेगी तो हाथी के शरीर के बराबर हो जाएगी। तो ये जैन दर्शन का जो कॉन्सेप्ट है देहात्म परिमाणवाद का, ठीक है। तो यहीं से कई सारे वाद निकल के, अणुपरिमाणवाद, महत परिमाणवाद, देहात्म परिमाणवाद, ये निकल कर आते हैं। इनसे संबंधित जो बातें हैं वही है आत्मा के विषय में तत्व मीमांसा में कही गई है जो। दूसरा, ये वो हैं जो आत्मवाद को मानते हैं, आत्मा है इसको मानते हैं। जो जो आत्मा नहीं है मानते हैं उनके लिए तो कुछ बात ही नहीं है। विशेषता क्या है आत्मा की? कुछ कहते हैं कि आत्मा करता है, ठीक है, कुछ कहते हैं आत्मा भोगता है। जैसे कि सांख्य दर्शन में आप देखेंगे तो प्रकृति और पुरुष के संयोग से सृष्टि की उत्पत्ति हुई है। पुरुष जो है वो करता तो नहीं है लेकिन भोगता है, अपने भोग के लिए वो सृष्टि की उत्पत्ति करता है इस तरह से। और जब वो ये मानने लग जाता है कि मैं ही करता हूँ, तो वहीं से वो बंधन में फंसने लग जाता है और इसी बंधन से मुक्ति को वहाँ पर जो है मुक्ति कहा गया है। इसी बंधनों से मुक्त होने का मार्ग ही सांख्य दर्शन में मुक्ति के नाम से जाना गया है, ठीक है, कैवल्य उसे कहा गया है वहाँ पर। और आत्मा भोगता है, है या करता है या ज्ञाता है, असल में ये सब कॉन्सेप्ट इसकी विशेषता के रूप में चलते हैं। अलग अलग दर्शन अलग अलग चीज़ें मानते हैं। क्योंकि अगर चैतन्य है, क्योंकि ज्ञान जो है, ज्ञान होना ये चैतन्य का गुण है, जिसमें चेतनता होगी वही ज्ञान। निर्जीव में चेतनता नहीं होगी तो उसको ज्ञान भी नहीं होगा। इस पेन को क्या ज्ञान है? इसको कुछ ज्ञान नहीं कि मुझे कब खत्म होना है, कब चलना है, कब मुझे कहाँ पर रहना है, मुझे मुझे खोना नहीं है, ऐसा कोई ज्ञान है इसको? नहीं है, क्योंकि इसमें चेतनता नहीं है। हमें ज्ञान है, हमें चेतनता है कि हाँ हमें कब उठना है, कब सोना है, कब खाना है, ये हमें ज्ञान है। तो ज्ञाता है क्या आत्मा, क्या भोगता है, क्या करता है? तो ये कॉन्सेप्ट इसमें चलते हैं। फिर इसकी संख्या के विषय में विचार होता है कि इस आत्मा एक है या अनेक है। जैसे न्याय दर्शन कहता है कि जितने शरीर हैं उतनी आत्माएँ हैं, ठीक है, अनेकात्मवाद इसमें चलता है, इसको अनेकात्मवाद कहते हैं। अब अनेकात्मवाद के में फिर बहुत सारे तर्क देता है कि जन्म मरण में भिन्नता होती कि अगर आत्मा एक ही होती तो एक मरता तो सारे मर जाते, एक खुश होता तो सारे खुश होते, एक दुखी होता तो सारे दुखी होते। तो जन्म मरण में हमें भिन्नता दिखाई देती है, बंधन और मोक्ष में भिन्नता दिखाई देती है, सक्रियता निष्क्रियता में भिन्नता दिखाई देती है, ठीक है। कोई किस कोई कार्य मुझे पसंद हो लेकिन ज़रूरी नहीं कि वो दूसरे को भी पसंद होगा, इसका मतलब हम दोनों में दो भिन्न भिन्न आत्माएं हैं। शरीरों में भिन्नता के कारण, ठीक है, कोई मोटा होता है कोई पतला होता है, या फिर अलग अलग शरीर का मतलब कोई मनुष्य है, कोई पशु है, कोई कीट पतंगा है, तो इनके कारण भिन्नताओं के कारण भी जो है हम ये मानते हैं कि प्रति शरीर भिन्न आत्मा है। और दूसरा एक वेदांत का मानना है कि आत्मा बहुत सारी नहीं है, आत्मा एक ही है। कैसे वेदांत इसकी परिभाषा कैसे करता है कि जैसे जैसे सूर्य सूर्य है, ठीक है, आकाश में सूर्य आपको दिख रहा है और आपने नीचे जो है दस शीशे रख दिए और आप दस अब मुख्य सूर्य को नहीं देख रहे हो, आप शीशों को देख रहे हो। आपने दस शीशे देखे और आपने कहा वाह अच्छा तो सूर्य दस हैं, दस सूर्य हैं, आज मैंने दस सूर्य देखे। तो क्या दस शीशों में या सौ शीशे आपने रख दिए तो क्या सौ शीशों में सूर्य का जो रोशनी पड़ रही है तो इससे क्या हम सौ सूर्य माने, या ये माने कि ये असल में सूर्य जो है सौ शीशों में जो प्रतिबिंब है ये सूर्य की छाया है, ये वास्तविकता नहीं है, सूर्य असल में एक ही है, ठीक है। या फिर आकाश जो है वो एक ही है, ये जो आकाश, आकाश का मतलब स्पेस, ये जो छत और ये फर्श के बीच का जो स्पेस है ये आकाश है।
अब आकाश तो असल में एक ही है जो हमें दिख रहा है, बाहर का जो पूरा स्पेस है। अब मैंने ये छत बना ली तो क्या बाहर वाले आकाश में, स्पेस में, और ये जो स्पेस हमें दिखाई दे रहा है जो है अभी जिसमें मैं अपना हाथ हिला रहा हूँ, ये सब कुछ, ये सब इस स्पेस में कोई फ़र्क है क्या? क्या अब ये मठाकाश बन गया या घड़े के अंदर का जो स्पेस है क्या वो घटाकाश, क्या उसमें और बाहर के जो आकाश में कोई फ़र्क है क्या? घड़े को तोड़ेंगे तो घड़े के अंदर का जो स्पेस है वो बाहर वाले स्पेस में मिल जाएगा, मतलब एक ही है। तो ये जो कॉन्सेप्ट दे रहा है वेदांत की, असल में वो अनेक है नहीं, वो एक ही है, लेकिन उसकी छाया जो है सब में पड़ रही है, तो इसलिए हमको अनेक मालूम हो रहा है, असल में वो है नहीं अनेक, वो है एक ही। ठीक है, तो ये जो है वेदांत की परिभाषा। तो संख्या के विषय में भी आत्मा के अनेक प्रकार के सवाल होते हैं। सत्ता के विषय में क्या आत्मा की सत्ता है या नहीं है? तो अगर चेतनता है तो सत्ता है। कुछ कहते हैं कि चेतना के आधार पर शरीर संचालन जो हो रहा है, या हाथ को हिला रहा हूँ मैं, बोल पा रहा हूँ, आप देख पा रहे हैं, सुन पा रहे हैं, चेतना के आधार पर हम कह सकते हैं कि आत्मा की सत्ता है। ठीक है, और फिर या फिर इंद्रियों के उपभोगकर्ता के रूप में, जो इंद्रियां जो है अनेक प्रकार का उपभोग करती हैं, रूप रस गंध शब्द स्पर्श जो है ये हमारे उपभोग हैं इंद्रियों के द्वारा किए जाने वाले। ठीक है, तो इनके उपभोगकर्ता के रूप में भी ये उपभोग तभी कर पाएंगे जब इसमें चैतन्य होगा, जब इसमें आत्मा होगी, तो आत्मा की सत्ता जो है इससे सिद्ध होती है। तो ये आत्मा के विषय में जो है कॉन्सेप्ट चलता है असल में। चार्वाक इसमें यही मानता है कि चार चीज़ें हैं, पृथ्वी जल तेज वायु मिल गई, और जैसे कि पान कत्था चूना उसमें जो है ये सब मिला करके जिस तरह से लाल प्रकार का एक पदार्थ लालिमा अपने आप ही आ जाती है पान खा ले खाने वाले के मुंह में, इन चारों चीज़ों के एक साथ रख देने से, तो उसी प्रकार पृथ्वी जल तेज वायु के मिलने से अपने आप ही उनमें चेतनता आ जाती है। एक भी चीज़ की कमी हुई तो चेतनता खत्म, शरीर खत्म, ये चार्वाक का मानना है। तो इस तरह से आत्मा के विषय में ये विचार किया गया है आत्मा तत्व मीमांसा में। ठीक है, और अब चलिए जानते हैं कि ईश्वर के विषय में क्या विचार किया गया है। इसके बाद तत्व मीमांसा समाप्त हो जाएगी, फिर हम ज्ञान मीमांसा के ऊपर बात करेंगे, प्रमाण मीमांसा के ऊपर बात करेंगे। तो चलिए अब ईश्वर के विषय में विचार करते हैं कि ईश्वर का कॉन्सेप्ट क्या है तत्व मीमांसा के संदर्भ में, दर्शन का जो ग्रंथ आधार है। अब ईश्वर के विषय में सबसे बड़ी चीज़, सबसे पहला प्रश्न तो यह है कि ईश्वर एक वरदान है हमारे लिए या एक अभिशाप है। ठीक है, कुछ पिछले साल आपने एक घटना सुनी होगी बुराड़ी में, जो दिल्ली का क्षेत्र है बुराड़ी, उसमें एक, एक परिवार के सभी लोगों ने मिल करके जो है एक साथ आत्महत्या कर ली। ठीक है, तो यहाँ पर एक दूसरा कॉन्सेप्ट था अध्यात्म वाला, और आपने कई ऐसे लोग देखे होंगे जो अपना पूरा जीवन समर्पित कर देते हैं ईश्वर के लिए। तो क्या ईश्वर वहाँ पर उन्होंने अपना एक जीवन बर्बाद कर दिया, एक तरह से बर्बाद नहीं किया, असल में वो आ, उनका अपना जो भी उनको जिस चीज़ में उनको संतुष्टि मिलती हो, लेकिन क्या पता अगर वो एक बड़े साइंटिस्ट बन जाते, क्या पता अगर वो समाज के किसी और क्षेत्र में काम आते। ठीक है, तो दोनों ठीक है, वो अपने जिसमें उनको खुशी मिलती है वो एक कॉन्सेप्ट सही है, उनका मानना अपना जो वो काम करते हैं वो ठीक है, लेकिन क्या ये भी हो सकता है तो क्या ईश्वर अभिशाप है? या फिर अगर हम देखें शहर में आप लोग रहते हैं तो आपको ईश्वर की उतनी ज़रूरत नहीं पड़ती होगी, कम पड़ती होगी, लेकिन जैसे आप गाँव में जाते हैं, देहात में जाते हैं, अब मैं जैसे उत्तराखंड से आता हूँ तो उत्तराखंड में कई कई जगह ऐसी हैं जहाँ पर पूरे पहाड़ पर, पूरे जंगलों में एक ही घर है, तो और उस घर में रहती भी एक ही कोई अम्मा है, तो वहाँ पर उनका जीने का और सहारा कोई है नहीं ईश्वर के अलावा, तो क्या ईश्वर एक वरदान है? ठीक है, सुबह शाम जो दिया जलता है, जो उनका कुल देवता है, उनका नाम लेने से जो एक जीने की एक जो वजह उनको मिलती है, भजन गाते रहते हैं दिन भर, तो क्या ईश्वर एक वरदान है वहाँ पर? ठीक है, तो एक जीने का जो एक एक वजह जो हमें देता है, एक संदेश देता है बार बार कि हाँ जीना है तुम्हें, कर्म करना है, तो वहाँ पर जो है ईश्वर। तो हम दोनों कॉन्सेप्ट को लेकर चलते हैं यहाँ पर कि क्या ईश्वर वरदान है या अभिशाप है, इसी विषय पर विचार करना। ठीक है, इससे पहले आपने कई सारे आपको इस तरह के जो है समाचार मिलते रहते होंगे। एक व्यक्ति इसीलिए बिल्डिंग से कूद गया क्योंकि उसे ये जानना था कि मरने के बाद क्या होता है, क्या ईश्वर लेने आते हैं या नहीं आते हैं। ठीक है, या फिर ऐसी कई घटनाएं आपने सुनी होगी, मकर मगर की घटना और हाथी की घटना जो है, एक कथा जो है असल में घटना नहीं, कि मगरमच्छ ने हाथी को पकड़ लिया और हाथी बहुत बलवान था, ठीक है, जवान था और पूरा जोर लगाया उसने, लेकिन वो नहीं छुड़ा पाया अपने आप को मगरमच्छ से। हाथी के परिवार वाले भी वहाँ से उसको छोड़कर चले गए और फिर जब उसने ईश्वर का नाम लिया, नारायण का नाम लिया, तो फिर उन्होंने आकर उसको बचाया। ठीक है, या फिर इस तरह से अजामिल की कथा जैसे आती है, तो क्या ईश्वर वरदान है या अभिशाप है, वो सब चीज़ें जो है, उन सब चीज़ों के विषय में बात करना ही कहला जाता है ईश्वर के विषय में बात करना, उसकी सत्ता के विषय में बात करना, और वो तत्व मीमांसा के संदर्भ में बात की जाती है। दर्शन का जो कॉन्सेप्ट है, अपना सोच का दायरा ज़रा बड़ा रखेंगे, ज़रा व्यापक रखेंगे तो थोड़ा सा इसको समझ पाएंगे। नैरो माइंड मत होइएगा, ठीक है, भावनाओं को आहत मत कीजिएगा अपनी। दूसरा सबसे एक महत्वपूर्ण प्रश्न और है कि क्या मनुष्य जो है, मनुष्य ईश्वर की रचना है या ईश्वर मनुष्य की रचना है? ठीक है, ईश्वर ने हमें बनाया या नहीं बनाया ये तो हमें नहीं पता, लेकिन हाँ एक एक विद्वान ने कहा, एक दार्शनिक ने कहा है, पाश्चात्य दार्शनिक है, उसने ये कहा है कि हाँ ईश्वर को ज़रूर मनुष्य ने बनाया है, क्योंकि ईश्वर का कॉन्सेप्ट मनुष्य ही लेकर आया। ठीक है, आपको किसने बताया कि ईश्वर है? मनुष्य ने ही तो बताया। जिस ग्रंथ को पढ़कर बताया उस ग्रंथ को किसने लिखा होगा? मनुष्य ने ही तो लिखा होगा। ठीक है, तो इस तरह से क्या ईश्वर मनुष्य की रचना है या मनुष्य ईश्वर की रचना है, तो इसके विषय में भी जो पूरा कॉन्सेप्ट है ये पूरा तत्व मीमांसा में आता है।
और यहाँ से एक प्रश्न और होता है कि जैसे ईश्वर और जगत में संबंध क्या है, कि क्या ईश्वर इस जगत का करता है, ठीक है, या उसने, या उसकी लीला चल रही है। वेदांत के अनुसार देखें तो जैसे अगर आपने सपना देखा, ठीक है, आपने सपना देखा कि आप रोड पर आपने कानों में लीड लगाई है, आप ईयरफोन लगाए हैं और बढ़िया आपके मन पसंदीदा गाने उसमें चल रहे हैं, आप रोड पर पूरी मस्त चाल से आप चल रहे हैं, ठीक है, साथ में अपना आपका प्रेमी जोड़ा भी है आपके साथ में जिससे भी आप प्यार करते हैं, या कोई भी किसी के साथ भी आप जा रहे हैं, अकेले भी जा रहे हैं, और एकदम से आप एक जो है ड्राइवर जो है वो उसकी गाड़ी से उसका कंट्रोल खो चुका है वो, और वो बड़ी स्पीड से आती है और आपकी ओर बढ़ के आपको उड़ा के लेके जाती है, और एकदम आपको पता चलता है कि आप सपना देख रहे थे, आप ये रियलिटी थी ही नहीं, ठीक है, ऐसा कुछ हुआ ही नहीं था, आप सपना देख रहे थे, और आप जब आपने अपने शरीर को देखा, हाँ मैं ठीक हूँ, ये तो सपना था, फिर आपकी जान में जान आई। तो जब तक आपको मतलब उस गाड़ी ने नहीं मारा था तब तक आपको वो सब कुछ झूठ लग रहा था क्या? सब कुछ सच लग रहा था, ठीक है, सपना था असल में, लेकिन लग तो सब सच ही रहा था। उसी प्रकार वेदांत कहता है कि ये जो दुनिया है असल में तुमको जो दिख रहा है ये सपना ही है, ये असल में है नहीं, ठीक है। तो वहाँ पर भी कि क्या, और ये सपना किसका है फिर, कि कौन ये सपना देख रहा है, क्यों, कौन सपने में देख रहा है हमें। एक फ्री मैन एक मूवी है, एक उस दिन पहले आप देखिएगा ज़रूर, हॉलीवुड की, उसमें भी यही है। तो उसमें यही कहा गया, इसमें यहाँ, यहाँ का कॉन्सेप्ट यह है कि ईश्वर जो है वो सप, सपना देख रहा है और सपने में उसकी लीला चल रही है। जब वो जागेगा, थोड़ी देर आराम करने के लिए सोए होंगे और उनके सपने में सब कुछ पूरी दुनिया चल रही है, जागेंगे तो ख़त्म हो जाएगी दुनिया, प्रलय हो जाएगी, ठीक है। <clears throat> तो उसी प्रकार, इस प्रकार हमारा सपना सच नहीं है, उसी प्रकार ये भी ईश्वर का सपना है, ये सब कुछ भी सच नहीं है, मिथ्या है, ठीक है। ये वेदांत का कॉन्सेप्ट है। तो ईश्वर और जगत में संबंध क्या है असल में? फिर ईश्वर का स्वरूप क्या है? वो निराकार है। आप जैसे तस्वीरें हम घर में मूर्तियाँ बनाते हैं तो हमें कैसे पता कि ईश्वर की ऐसी दो आंखें हैं, वो इतना सुन, दिखने में इतना सुंदर है, ठीक है। आजकल जैसे आपने भगवान शिव के आपने तस्वीरें देखी होंगी, बिल्कुल दाढ़ी वाड़ी बना के एट पैक उनके निकाल देते हैं, ठीक है। और बाबा का कॉन्सेप्ट दिया जाता है, बाबा भोलेनाथ, तो बाबा एकदम इतने चिकने बन के तो नहीं रहते। तो ये स्वरूप जो बना लिए हैं हमने अपने, जो हमको आंखों को अच्छा लगे। पुरानी तस्वीरों को अगर आप देखोगे गीता प्रेस गोरखपुर की और, तो वहाँ पर आपको शिव जी की भी दाढ़ी जटाएँ आदि मिलेंगी, जिसकी इतनी लंबी जटाएँ हैं जिनकी, तो उनकी दाढ़ी भी तो आपको मिलेगी, तो ये दाढ़ी मूछें भी तो होंगी, तो वो तस्वीरें आपको दिखेंगी वहाँ पर। तो अलग अलग जैसा भाव भक्त के मन में होगा वैसा वो स्वरूप बनाता है। तो ईश्वर निराकार है या साकार है, सगुण है या निर्गुण है, ठीक है। जैसे प्रकृति, सांख्य के अनुसार इस ये पूरी संसार जो है ये प्रकृति से बनी है, प्रकृति और पुरुष के मेल से बनी है। प्रकृति त्रिगुणात्मिका है, सत्वगुण, सत्वगुण, रजोगुण और तमोगुण से, तमोगुण रहते हैं प्रकृति में, इसलिए उससे बना हुआ संसार भी इन तीनों गुणों से युक्त है। तो क्या ईश्वर वाकई में निर्गुण है या सगुण है?
ये वाला कॉन्सेप्ट भी इसी के अंदर आता है। और साथ में ईश्वर की सत्ता के विषय में। अब सत्ता के विषय में ईश्वर की सत्ता है कि कैसे मानोगे, न्याय कैसे इसे सिद्ध करता है? न्याय की बात आपको बताई थी अभी थोड़ी देर पहले कि जो भी संसार में पैदा हुई है, जो चीज़ें घड़ा है मान लीजिए, या फिर ये पेन है, ये किसी ने बनाया हुआ, किसी इंसान ने, तो इंसान उसका वह मनुष्य जिसने ये मार्कर बनाया है, ये मार्कर हो गया कार्य और इसको बनाने वाला हो गया उसका कारण। उसी प्रकार ये संसार जो हमें दिख रहा है ये कार्य है और इसको बनाने वाला जो कारण है वो है ईश्वर, तो कार्य कारणवाद चलता है। दूसरा, नैतिक मूल्य तर्क दिए जाते हैं कि नैतिक मूल्यों की महत्ता और उनके आधार के रूप में जो स्थित है वो असल में ईश्वर है। और इसके साथ साथ एक प्रयोजन मूलक तर्क दिया जाता है कि ईश्वर है, उसकी सत्ता है, इसके इसके संबंध में ये तर्क दिया जाता है कि जगत में <clears throat> जो विद्यमान, जो भी हमें व्यवस्थाएं दिख रही हैं, जो समायोजन हमें दिखाई दे रहा है, जो अनुशासन हमें दिखाई दे रहा है, तो इसी व्यवस्था के व्यवस्थापक के रूप में, समायोजन के समायोजक के रूप में और अनुशासन के अनुशासक के रूप में जो है वो ईश्वर है। तो इससे ईश्वर की सत्ता को सिद्ध करने का प्रयास किया जाता है। तो ये पूरा कॉन्सेप्ट जो है तत्वमीमांसा में अभी तक हमने समझा, मुख्य रूप से जगत के बारे में, आत्मा के बारे में, ईश्वर के संबंध में, और इन्हीं सभी के विषय में बात करना, इन्हीं सभी के विषय में चिंतन करना, चर्चा करना, पढ़ना, सिद्धांतों को जानना, यही है पूरा तत्वमीमांसीय परिप्रेक्ष्य से दर्शन को समझने का प्रयास करना। ठीक है, तो दर्शन के तीन मुख्य आधार स्तंभों में से, दृष्टिकोण में से, जिसमें से ज्ञान मीमांसा, तत्व मीमांसा और आचार मीमांसा, उसमें तत्व मीमांसा को हमने समझा। तो चलिए अब इसका अगला स्टेप जो है ज्ञान मीमांसा, जिसको प्रमाण मीमांसा के नाम से भी जाना जाता है। अब ये संसार की उत्पत्ति होगी, सृष्टि होगी, हमारी भी उत्पत्ति होगी, तो अब ज्ञान कैसे होगा? ठीक है, चलिए ज्ञान से पहले हम आचार मीमांसा को समझते हैं, उसके बाद ज्ञान मीमांसा को समझेंगे तो ज़्यादा थोड़ा समझ में आएगा कि ज्ञान की ज़रूरत क्या है। ये हमें तब, इस बात को हम तब अच्छी तरह से समझ पाएंगे जब हमें ये पता होगा कि ज्ञान की ज़रूरत क्या है, और ज्ञान की ज़रूरत क्या है ये हमें पता चलेगा आचार मीमांसा को समझने से। तो पहले आचार मीमांसा को समझते हैं और फिर ज्ञान मीमांसा को समझेंगे। ठीक है।